जिस तरह कश्मीर को धरती का स्वर्ग एवं केरल को गॉड्स ऑन कंट्री कहा जाता है, उसी तरह मेघालय में एक ऐसा गांव है जिसके बारे में कहा जाता है कि वह God's own garden यानी भगवान का अपना बगीचा है। आखिर ऐसा क्या है इस गांव में और क्या है इसका नाम कि दुनिया भर के लोगों के बीच यह आकर्षण का केंद्र है। जब हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने कुछ साल पहले स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की थी, तो इस मिशन के माध्यम से देश को स्वच्छ बनाने के लिए एक मुहिम छेड़ी गई थी। इस मिशन का बहुत व्यापक असर देश में देखने को मिला। पर यकीन मानिए, बहुत पहले से एक गांव है जो ना सिर्फ भारत का बल्कि एशिया के सबसे साफ गांव के रूप में मशहूर है। ये गांव स्वच्छ भारत की मिसाल है। ये गांव है मेघालय की ईस्ट खासी हिल्स में बसा mawlynnong गांव, जो 2003 में भारत का ही नहीं बल्कि एशिया का भी सबसे साफ सुथरा गांव बना। mawlynnong गांव खासी हिल्स डिस्ट्रिक्ट का एक गांव Shillong और भारत बांग्लादेश बॉर्डर से 90 किलोमीटर दूर है। साल 2014 की गणना के अनुसार यहाँ 95 परिवार रहते हैं। यहाँ की खेती और मुख्य आजीविका का स्रोत सुपारी की खेती है। यहाँ लोग घर से निकलने वाले कूड़े कचरे को बांस से बने डस्टबिन में जमा करते हैं और उसे एक जगह इकट्ठा कर खेती के लिए खाद की तरह इस्तेमाल करते हैं। इस गांव की सबसे बड़ी खासियत यह है कि यहाँ की सारी सफाई ग्रामवासी स्वयं करते हैं। सफाई व्यवस्था के लिए वो किसी भी तरह प्रशासन पर आश्रित नहीं है। इस पूरे गांव में जगह-जगह बांस के बने डस्टबिन लगे हैं। किसी भी ग्रामवासी को, फिर चाहे वो महिला हो, पुरुष हो या बच्चे हो, जहां गंदगी नजर आती है तो वे सफाई पर लग जाते हैं।
सफाई के प्रति जागरूकता का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि यदि सड़क पर चलते हुए किसी ग्रामवासी को कोई कचरा नजर आता है तो वे रुककर पहले उसे उठाकर डस्टबिन में डालता है, फिर आगे जाता है। खासी लोगों में मातृसत्तात्मक परंपरा के अनुसार mawlynnong गांव में संपत्ति और धन दौलत मां अपनी सबसे बड़ी पुत्री को देती है और वह अपनी मां का उपनाम आगे बढ़ाती है। Mawlynnong को ट्री हाउस के लिए भी जाना जाता है। यहाँ पर हर काम जैसे घर बनाने तक के लिए बांस की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है। खासी झोपड़ियाँ जूट बांस से बनाई जाती है। इस गांव में रहते हुए ऑर्गेनिक उत्पादों से बने स्वादिष्ट व्यंजनों का स्वाद जरूर चखें। यहाँ पर लोग खाने की सभी चीज़ें खुद अपने खेतों में उगाते हैं। यहाँ पर लाल चावल से बनी डिश जदोह जरूर खाएं। इसमें चिकन को मसाले के साथ पकाकर बनाया जाता है। इसके अलावा mawlynnong गांव में तुंगरीबाई, मिनील सोंगा, पुखलेन भी खा सकते हैं। 80 फीट की ऊंचाई पर बना मचान आपको एक अलग दुनिया में लेकर जाता है। यहाँ आकर आप न सिर्फ जंगल की सुंदर झलकें देख सकते हैं बल्कि बांग्लादेश की घाटी को भी निहार सकते हैं। Mawlynnong गांव Shillong से 90 किलोमीटर और चेरापूंजी से 92 किलोमीटर दूर स्थित है। दोनों ही जगह से सड़क के द्वारा आप यहां पहुंच सकते हैं। आप चाहे तो Shillong तक देश के किसी भी हिस्से से हवाई जहाज़ के द्वारा भी पहुंच सकते हैं। दोस्तों, अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, कमेंट एवं सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।